दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, किसी भी मंगलवार के दिन कीजिए का ये महा उपाय, जीवन के हर कष्टों से मिल जाएगी आपको हाथों हाथ मुक्ति हनुमान जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में होगी। धन की वर्षा बन जाओगे आप करोड़पति। दोस्तों, मंगलवार के दिन लौंग का प्रयोग आपके जीवन के समस्त प्रकार की समस्याओं से आपको मुक्ति दिला सकता है। देखिए दोस्तों, कई बार मनुष्य अपने जीवन में ऐसी परिस्थितियों में आ जाता है जहां पर वो बहुत ज्यादा कमजोर पड़ जाता है। कई बार ऐसे व्यक्ति होते हैं जो अपने जीवन में ऐसे मोड़ पर खड़े होते हैं जहां पर वो पूरी तरह से टूटने लग जाते हैं। तो दोस्तों, आप खुद ही सोचिए, क्या एक मनुष्य को ऐसी परेशानियों से, ऐसी समस्याओं से हार जानी चाहिए या उसको कुछ ऐसे उपाय करने चाहिए जिससे वो अपने जीवन में इन तरीके की दिक्कतों से बाहर आ सके। तो यदि आप लोग भी अपने जीवन में समस्याओं से, परेशानियों से, कष्टों से बहुत ज्यादा टूट चुके हैं तो वेद पुराणों में बताए हुए तीन और सरसों के तेल के उस उपाय को कर लीजिए जिसके बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको बताने आ रहे हैं। यकीन मानिए दोस्तों, आपको साक्षात हनुमान जी की वो कृपा और वो वरदान मिलेगा जिसके पश्चात न केवल आपको अपने जीवन के समस्त प्रकार के दुखों से, परेशानियों से और समस्याओं से हाथों हाथ मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार किसी भी मंगलवार के दिन आप तीन लौंग और सरसों के तेल का उपाय करेंगे तो आपको अपने जीवन में एक चमत्कार और सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेगा। दोस्तों, कहा जाता है कि मंगलवार के दिन यदि लौंग और सरसों के तेल का उपाय सही मुहूर्त पर विधि विधान से किया जाए तो मान के चलिए बजरंगबली जी के आशीर्वाद से आपको आपके जीवन के समस्त प्रकार के संकटों से हमेशा हमेशा के लिए मुक्ति मिल जाती है। दोस्तों, हमारे जीवन में कई बार ऐसी परेशानियां आ जाती हैं जिसके चलते हम बहुत ज्यादा टूटते हुए चले आते हैं। राहु की दिशा इतनी ज्यादा बिगड़ जाती है कि हमारे जीवन में सब कुछ खराब होने लग जाता है। जीवन में न केवल धन आना बंद हो है, बल्कि धन आने के सारे रास्ते बंद हो जाते हैं। कोई ऐसी बीमारी झड़ लेती है हम लोगों को जिसका हम लोग इलाज करा करा के थक जाते हैं। और यदि आपके जीवन में भी कुछ ऐसी ही परेशानियां चल रही हैं तो केवल आप मंगलवार के दिन तीन लौंग और सरसों के तेल का महाउपाय कर लीजिए और हनुमान जी की कृपा आप पर इस प्रकार से बन जाएगी जिसके पश्चात आपके जीवन में हर दुखों से आपको तुरंत के तुरंत मुक्ति मिल जाएगी। आप बार बार ये जरूर सोचेंगे कि आखिर मंगलवार के दिन लौंग उपाय क्यों करना है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, जो हनुमान जी हैं उनको लौंग बहुत ज्यादा प्रिय है, क्योंकि जो लौंग होती है वो हनुमान जी के शास्त्र गद्दे की तरह होती है। इसीलिए कहा जाता है कि हनुमान जी की पूजा में यदि लौंग का प्रयोग न किया जाए तो हनुमान जी की पूजा संपन्न नहीं मानी जाती है।
और यदि कोई व्यक्ति ये चाहता है कि हनुमान जी के सामने उसकी पूजा सिद्ध हो जाए तो उसको भी लौंग का प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों, एक बात का ध्यान रखिएगा, यदि कोई व्यक्ति हनुमान जी की पूजा पाठ प्रत्येक मंगलवार को दो, चार, पाँच मिनट निकाल करके करता है तो उस व्यक्ति को अपने जीवन में किसी भी प्रकार के संकट का सामना करना पड़ता है, क्योंकि हनुमान जी महाराज अपने हर भक्तों के संकट को हर लेते हैं। इसीलिए उनको संकट मोचन भी कहा जाता है। और सनातन धर्म में लौंग का अपना एक बहुत ज्यादा विशेष महत्व है। कहा जाता है कि यदि लौंग को खाने में प्रयोग किया जाए, इससे हमारी सेहत अच्छी बनी रहती है। और तंत्र शास्त्र के अनुसार यदि आप लौंग का प्रयोग हनुमान जी के सामने करेंगे तो आपको साक्षात हनुमान जी का आशीर्वाद मिलेगा ही मिलेगा, जिसके पश्चात आपके जीवन की कैसी ही मनोकामना हो, जैसे लंबे समय से जो आपकी नौकरी नहीं लग रही थी, नौकरी लग जाएगी, बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा, जीवन में धन शुरू हो जाएगा। न केवल धन ही आएगा बल्कि धन आने के सारे खुल जाएंगे। और आप अपने जीवन में जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में आपको हनुमान जी की कृपा मिलेगी और आप उस कार्य में सफल हो जाएंगे। इसीलिए दोस्तों, इस वीडियो को न केवल अपने लिए बल्कि अपने परिवार के भले के लिए लास्ट तक, अंत तक देखिएगा। और यदि आप भी चाहते हैं कि हनुमान जी का आशीर्वाद आप पे और आपके परिवार पर सदैव बना रहे, हनुमान जी के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करें, बहुत ही ले जाएं, कभी भी आपको अपने जीवन में किसी भी प्रकार के संकट का सामना न करना पड़े, पूरी विश्वास और पूरी सच्ची श्रद्धा के साथ। पहले तो आप इस वीडियो कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तुरंत के तुरंत लिख दीजिए हनुमान जी महाराज की जय, जय श्री राम। और दोस्तों, अब जो हम आपको लौंग के उपायों के बारे में बताने आ रहे हैं, इन उपायों को हम आपको तंत्र शास्त्र, ज्योतिष शास्त्र से बताने जा रहे हैं। हर उपाय को करने की एक मुहूर्त है और मुहूर्त पर यदि इन उपायों को करते हैं तो यकीन मानिए दोस्तों, इन उपायों का पलट करके आपको शीघ्र अतिशीघ्र लाभ मिलेगा और आपके जीवन में आप फिर कामयाब होते ही चले जाएंगे। इसीलिए आपसे निवेदन था कि अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। सबसे पहला उपाय जो हम आपको बताने रहे हैं वो है का महा उपाय। यदि आप चाहते हैं कि हनुमान जी की कृपा से आपके जीवन में धन चारों दिशाओं से खींचा हुआ चला है, आपके जीवन में इतना धन आए, फिर आपको धन की कमी ना हो, तो ये महा उपाय कर लीजिए। आपको क्या करना है, आपको एक मिट्टी का दिया लेना है। मिट्टी के दिए में आप लोगों को सरसों का तेल भर लेना है। एक सिंदूर की डिबिया लेनी है, लाल सिंदूर की डिबिया ले लीजिए। किसी भी मंगलवार की सुबह नहाइए, धोइए। नहाने धोने के पश्चात लाल कपड़े पहनिएगा, क्योंकि जी को लाल रंग बहुत ज्यादा प्रिय होता है। और आपको ये सिंदूर की डिब्बी और ये सरसों के तेल का दीपक लेकर के हनुमान मंदिर जाना है।
हनुमान के मंदिर जाइए, आप लोग इस सिंदूर को इस तेल में भिगो करके लेप बना लीजिए और इसी का लेप हनुमान जी को लगा दीजिए। आप थोड़ा सा लेप बचा करके लाइए, आप अपने घर पर आपकी जो तिजोरी है, आपकी जो अलमारी है या व्यापारी है, व्यापार स्थान पर जहां से पैसे का लेन देन आप करते हैं, इसी लेप से स्वास्तिक का निशान बना दीजिए। इतना उपाय यदि आपने किसी भी मंगलवार के दिन कर लिया, आपके जीवन कोई ऐसा दोष था जिसकी वजह से आपके पास पैसा नहीं आ रहा था, वो दोष हट जाएगा और आपके जीवन में पैसे आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। जो आपके पास पैसा आएगा वो भी टिकेगा भी, उसमें वृद्धि भी होगी। तो सबसे पहला उपाय हमने आपको बता दिया। दूसरा उपाय है कर्ज मुक्ति का महा उपाय। दोस्तों, शायद ये बात आपको ना पता हो कहाँ जाता है। जब भी एक व्यक्ति कर्जा ले लेता है, उसकी रातों की नींद गायब हो जाती, खाना तक ठीक से नहीं खा पाता है। कर्ज मुक्त जीवन ही सबसे खुशहाल जीवन होता है। और यदि आप भी उन व्यक्तियों में से हैं जिनमें कर्जा ले रखा है और अब आप बड़ा परेशान हैं, तो आपको क्या करना होगा? प्रत्येक मंगलवार को सुबह उठिए, नहाइए, धोइए, लाल कपड़े पहनिए। आपको एक सरसों के तेल का दीपक लेना है, तीन लौंग लेना है, हनुमान जी के मंदिर जाइए। हनुमान जी के मंदिर जाने के पश्चात इस दीपक को जलाइए। दीपक जलाने के पश्चात इसमें आपको तीन लौंग डाल देनी है। आपको ग्यारह बार हनुमान चालीसा का पाठ करना है। अब मान लीजिए आपको हनुमान चालीसा भी नहीं आता है, तो आपको क्या करना होगा? एक हजार आठ बार ओम हनुमते नमः। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, ओम हनुमते नमः जो बजरंग बली जी का बीज मंत्र है, इसका जाप करना है, क्योंकि बजरंग बली जी को एक हजार आठ हो गया, एक सौ आठ हो गया। इस तरीके के जो अंक होते हैं वो बहुत ज्यादा प्रिय होते हैं। इस तरीके से आपको उपाय है जब तक आपका कर्ज नहीं खत्म हो जाता है। और यकीन मानिए, हनुमान जी की कृपा से आपका कर्ज पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। तीसरा उपाय है दोस्तों, मंगल ग्रह को मजबूत करने का महा उपाय। दोस्तों, बात आपको ना पता हो, जिस व्यक्ति का मंगल ग्रह मजबूत होता है वो गलत निर्णय भी ले लेगा, गलत निर्णय से भी उसको फायदा पहुंच जाएगा। मंगल ग्रह जिस व्यक्ति का भी मजबूत होता है उस व्यक्ति को जीवन में कभी भी सफल होने से कोई नहीं रोक पाता है। यदि चाहते हैं कि आपका मंगल ग्रह हमेशा आपका साथ दे, आपका मंगल ग्रह इतना मजबूत हो जाए, फिर आपको किसी भी संकट का सामना या किसी भी परेशानी का सामना ना करना पड़े, तो आपको क्या करना होगा? आप लोगों को प्रत्येक मंगलवार को कम से कम ढाई सौ ग्राम गुड़ ले जाकर के हनुमान जी के मंदिर में दान करना होगा। यदि आप ये प्रत्येक मंगलवार को करना शुरू कर दे तो मान के चलिए हनुमान जी की कृपा आप पर सदैव बनी रहेगी और आपका मंगल ग्रह साथ आपका देगा।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों, यदि आप चाहते हैं कि आपके जीवन का जो आपका दुर्भाग्य है वो आपसे दूर हो जाए और आपका भाग्य आपका साथ देना शुरू कर दे, तो यह उपाय कीजिए जो आपको बताना है। यह उपाय हम आपको तंत्र शास्त्र के अध्याय नंबर चौवन से बताने वाले हैं। इस उपाय को आपको कैसे करना है बहुत ध्यान से सुनिएगा। देखिए, आपको लेना है काला धागा का धागा लेने के पश्चात आपको लेना है सरसों के तेल का दीपक। एक दीपक ले लीजिएगा, उसमें सरसों के तेल को डाल दीजिएगा और आपको मंगलवार की सुबह करके सूर्यास्त के बीच में हनुमान जी के मंदिर जाना है। हनुमान जी के मंदिर जाइए, आपने जो काला धागा लिया है इस इसको पूरा सरसों के तेल में डाल दीजिए और इसको रख दीजिए हनुमान जी के दाएं चरणों के पास। अब आपको वहीं पर ग्यारह बार हनुमान चालीसा का पाठ करना है या एक सौ आठ बार एक हजार का जाप करना है। बस इतना आपको करना है। अब आपको क्या करना है है ये जो काला धागा है ये हनुमान जी के ऐसी जगह से लगा लीजिए। ऐसी जगह लगाइए जहां पर हनुमान जी को सिंदूर लगाया गया हो। सिंदूर इस काले धागे में लग जाए और इसी काले धागे का आप लोगों को धारण कर लेना है अपने दाएं हाथ में। उपाय यदि आप किसी भी मंगलवार के दिन कर लेते हैं, आपका दुर्भाग्य हमेशा के लिए आपसे दूर हो जाएगा और सौभाग्य आपके साथ हो जाएगा। आप जो भी निर्णय लेंगे उस निर्णय में से आपको फायदा पहुंचेगा। इसी प्रकार से यदि आपका व्यापार चौपट पड़ा हुआ है, आप इस चीज को लेकर के बड़ा परेशान, आप चाहते हैं कि आपका व्यापार चल जाए, तो यह उपाय कीजिए जो आपको हम बता नहीं रहे हैं। आप लोगों को एक ही मंगलवार को एक सरसों के तेल का दीपक लेना है, तीन लौंग लेना है और एक लाल गुलाब की माला लेना है। हनुमान जी के मंदिर सरसों के तेल का दीपक जलाइए, उसमें तीन लौंग डाल दीजिए और ये लाल गुलाब की माला हनुमान जी को चढ़ा दीजिए। इतना उपाय यदि आप किसी भी मंगल दिन कर लेते हैं तो आपका बंद पड़ा व्यापार हनुमान जी की कृपा से चल जाएगा। अब मान लीजिए दोस्तों, आपको किसी बीमारी ने जल लिया है जिसका आप इलाज करा करा के थक गए हैं, तो आपको क्या करना होगा। देखिए, हनुमान जी को बूंदी के लड्डू बड़े ज्यादा पसंद है। यदि किसी भी मंगलवार के दिन आधा किलो बूंदी का लड्डू हनुमान जी को ले जाकर के भोग लगा देते हैं, तो मान के चलिए जिस बीमारी से आप लोग जूझ रहे थे उस बीमारी से आपको मुक्ति मिल जाएगी।